आपका स्वागत है आपके अपने Gulshan creativity चैनल में। तो आज हम बना रहे हैं कटहल और हरे मटर की सब्ज़ी, जो कि आपको देखने से ही पता चल गया होगा। सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में बहुत ही ज़्यादा इजी है। तो ये करीब मैंने 500 ग्राम लिए हैं कटहल और इसको इस तरह के छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। वैसे तो ये कटी हुई आती हैं, लेकिन मैंने इस तरह के छोटे छोटे पीसेस में कट किया है। दो से तीन टमाटर और करीब मैंने 300 ग्राम मटर को छील लिया है। लिया है मैंने आठ से दस लहसुन की कली, तेज़पत्ता, दालचीनी और प्याज। प्याज मैंने थोड़े से ज़्यादा लिए हैं, करीब तीन प्याज लिए हैं और जो हरे वाले पत्ते हैं मैंने वो भी ले लिए हैं प्याज के। और अब मैं डाल रही हूँ कटहल को ऑयल के अंदर, क्योंकि मैंने करीब तीन से चार चम्मच ऑयल लिया है और इसमें थोड़ा ऑयल फालतू लगता है। तो ये मैंने सरसों का जो ऑयल होता है वो लिया है, यानी मस्टर्ड ऑयल लिया है। और हम इसे ऑयल के अंदर डाल के फ्राई कर लेते हैं और करीब हमें इसे पाँच से सात मिनट के लिए फ्राई करना है। गैस के मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पकाना है। तो इस तरह से हिलाते हुए हम इसे पका लेते हैं। करीब मेरे को सेवेंटी परसेंट इसे ऑयल में ही कुक करना है इस तरह से। तो हम इस तरह से इसे बार बार हिला के अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। और आप इसे सरसों के तेल में ही बनाइए। सरसों के तेल में बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा अच्छा इसका फ्लेवर आता है। तो इसे सरसों के तेल में ही बनाना चाहिए। बाकी आप इसे रिफाइंड में बना सकते हो, थोड़ा टेस्ट में फ़र्क आएगा, लेकिन बना सकते हो आप। तो हमने ये करीब पाँच से सात मिनट इसे फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं हल्का सा गोल्डन कलर भी आने लगा है इसका। तो हम इसे एक प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं और जो इसके अंदर ये ऑयल बचा है, इस ऑयल को हम यूज करेंगे अभी। तो ये देखिए निकाल लिया है। और अब इसके अंदर डालेंगे करीब एक चम्मच जीरा। आप देख सकते हैं ऑयल बिल्कुल गर्म है, तो एक चम्मच मैं इसके अंदर जीरा डाल देती हूँ। और अब मैंने दालचीनी डाल दी है, करीब डेढ़ इंच है। और एक तेज़ पत्ता लिया है। और ये मैंने दस से बारह लहसुन की कलियों को कूट के लिया है। आपके पास अगर फ्रेश हरा धनिया है, हरा लहसुन है तो आप वो भी ले सकते हो। दो मैंने हरी मिर्च ली हैं और ये जो मैंने प्याज काटी थी इनको भी डाल दिया है। तो इसे इस तरह से मिक्स कर देते हैं। ये देखिए इस तरह से। और अब इसके अंदर डाल देते हैं हरे मटर, जो मैंने फ्रेश मटर लिए थे उनको भी मैंने डाल दिया है।
और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब जो मैंने कटहल को अच्छे से फ्राई किया था, उसे भी डाल दिया है दोबारा से। और टमाटर डाल देते हैं साथ में ही। इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब ले लेते हैं कुछ मसाले। मसाले भी हम साथ में ही ऐड कर देंगे। पहले इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर देते हैं। तो अब ले लेते हैं कुछ मसाले। एक चम्मच ये मैंने लिया है गरम मसाला और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर लिया है, एक चम्मच नमक लिया है। नमक आप स्वाद के अनुसार लें। एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है। एक चुटकी ली है मैंने हींग पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है हल्दी पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। तो मैं करीब एक कप पानी डाल रही हूँ क्योंकि अभी ये थर्टी परसेंट कुक नहीं हुई है, यानी कि ये सेवेंटी परसेंट ही कुक हुई है तो हमें इसे थोड़ी देर के लिए और पकाना है। तो इसमें मैंने करीब एक कप पानी डाल दिया है, ये मसाले, मसाला भी अच्छे से पक जाएगा इसमें। और अब इसे हम ढक के पका लेते हैं। ढक के करीब मैंने इसे पाँच से सात मिनट पकाया है। तो ये देखिए सब पाँच से सात मिनट के बाद में तो हमें इसे बिल्कुल sukhi sabji बनाना है। ये देख सकते हैं बिल्कुल sukhi sabji बनी है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है और सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ना ऑल पे सेट कर लीजिए। ये बिल्कुल फ्री है तो ऑल पे सेट कर लीजिए बेल आइकन को। इससे होगा ये कि जब भी हम भविष्य में कोई वीडियो डालेंगे तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन मिलेगा। तो ये बिल्कुल कुक हो चुकी है। मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल ऑफ कर दिया है। इसे थोड़ी देर की हिला के पका लेते हैं और इसमें बिल्कुल पानी वगैरह नहीं बचा है। तो ये देखिए, और अब इसे परोस लेते हैं गर्मा गर्म, लेकिन मैं इसे पहले एक मिनट के लिए ढक देती हूँ, ढक के रख देती हूँ। और अब इसके अंदर डाल देती हूँ मैं थोड़ा सा हरा धनिया। तो थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं इसके अंदर, इसे मिक्स कर देते हैं इस तरह से। अब परोस लेते हैं गर्मा गर्म। सच में सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। एक की जगह आप चार चार रोटियां खाओगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी है। और सर्दियों का मौसम है तो मटर भी मिल रही है और कटहल भी, तो बना के ट्राई करके ज़रूर देखना।